प्यारे बच्चों, आज हम नविका का पार्ट एक वर्माला पेज नमबर पांच पढ़ेंगे, जिसमें आपको स्वर और व्यंजन का ग्यान दिया गया है, जो आपने पहले भी पढ़ा होगा. स्वर, अ, आ, इ, इ, उ, उ, री, ए, आ, आ, ओ, अ, अ, इसमें नहीं हैं क्योंकि वो ना तो स्वर होते हैं ना व्यंजन, अब व्यंजन पढ़ेंगे, क, ख, ग, घ, अर्ण, च, छ, ज, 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 इ, त, ठ, ड, ध, अर्ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, हा, सायुक्त व्यंजन, श, त्र, ग्य, श्र, ये हैं ड, ड, बच्चों, अब आपको मेरे पीछे बोलना है दुबारा, अ, आ, य, ई, ई, उ, उ, री, ए, आय, ओ, आउ, व्यंजन, ग, ख, ग, घ, अर्ण, च, छ, ज, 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 इयां, त, ध, द, ध, अर्ण, त, ध, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, हा, सायुक्त व्यंजन, श, त्र, ग्य, भ, श, द, भ, अब पेज पलटें और आते हैं दूसरे पार्ट पर जो है बिना मातरा के शब्द, ये शब्द हैं दो अक्षरोगे, तीन अक्षरोगे, और चार अक्षरोगे। पहले पढ़ते हैं दो अक्षरों के शब्द पन घट बच्चो अब आपने माता पिता के मदद से आप लोग वणमाला और बिना मात्राओं के शब्द कौपी में लिखेंगे और उसको दो भार पढ़ेंगे बाई बच्चो